Hi Guys, अगर आप Redmi Note 5 Pro users हैं तो आपके लिए ये बेस्ट रोम है और Redmi Note 5 Pro के फ्यूचर में कभी भी इस तरह का फीचर्स वाला अपडेट देखने को हमें नहीं मिलेगा। तो इस रोम को ज़रूर से ट्राई करना क्योंकि इसमें बहुत सारे फीचर्स मिल जाता है Miui 13 की तरह। और MIUI India में जो अपडेट भी आया है Miui 12 का, तो उसमें कोई ऐसा डिवाइस नहीं है जो इतने सारे फीचर्स के साथ में आता है। तो इस वीडियो को ज़रूर से देखना और इस रोम को फ्लैश ज़रूर करना। तो लाइक करना इस वीडियो को, चैनल को SCRIBE जरूर कर देना। किसी तरह का सवाल है तो नीचे कमेंट भी करना। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर सेटिंग में अबाउट फ़ोन में यहाँ पर आप देख सकते हैं Miui 12.2 है और इसको पोर्ट किया है गोकू पोर्ट ने, जो कि रोम है ये MIUI EU का, यूरोपियन रोम को पोर्ट किया है गोकू पोर्ट ने। यहाँ पर ऑल एस्पेक्ट्स में चलते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं Android 10 पे ये काम करता है। सिक्योरिटी पैच एक दस दो हज़ार बीस का मिल जाता है। MIUI version यहाँ पर देख सकते हैं, कर्नल भी देख सकते हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं। लेकिन आपको एक चीज़ मैं बता दूँ, यहाँ से आप अपडेट नहीं कर सकते हैं या कोई भी आपको दूसरा अपडेट देखने को नहीं मिलेगा अगर आप इस रोम पे आते हैं तो। जब भी इसका दूसरा वर्जन आएगा तो आपको फुल रोम डाउनलोड करके फ्लैश करना होगा, तो ये बात आपको ज़रूर से ध्यान में रखनी होगी। उसके बाद गाइज यहाँ पर कंट्रोल सेंटर हमें नया देखने को मिल जाता है, एकदम नया वाला, जहाँ से आप बहुत सारे चीज़ों को देख सकते हैं और एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आप अपने डेली का डाटा, डेली स्टेप और यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आप अलग अलग तरीके से देख सकते हैं, जो कि नया कंट्रोल सेंटर में हमें देखने को मिल जाता है।
को मिल जाता है।
उसके बाद गाइस यहाँ पर फिंगरप्रिंट फेस अनलॉक बहुत ही आसानी से काम करता है। देख सकते हैं फिंगरप्रिंट काम कर रहा है, उसी तरह से यहाँ पर फेस अनलॉक भी काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा है, किसी तरह का इसमें दिक्कत इसके बाद गाइस सिक्योरिटी एप्लीकेशन के क्लीनर में आपको दो डेफिनेशन देखने को मिल जाता है।
में नहीं है।
तो क्लीनर में हम लोग जाते हैं और उसके बाद जाते हैं सेटिंग में, तो यहाँ पर देख सकते हैं डेफिनेशन में आपको क्लीन मास्टर और यहाँ पर टेंसेंट का एक देखने को मिल जाता है। तो आप चाहे तो टेंसेंट जो कि चाइना वाला है, क्लीन मास्टर जो कि Xiaomi का है, आप दोनों में सेलेक्ट कर सकते हैं और आप किसी एक को यूज़ कर सकते हैं। तो ये दोनों ऑप्शन आपको गाइस हमें मिल जाता है यहाँ पर नया वाला ऐप वोल्ट, जहाँ पे आप बहुत सारे चीज़ों को एक्सेस कर सकते हैं।
उसके बाद गाइस यहाँ पर देखने
नोट है, कैलेंडर इवेंट है, यहाँ पर स्मार्ट डिवाइस है, यहाँ पर देख सकते हैं स्क्रीन टाइम थ्री मिनट, यहाँ पर टोटल थ्री मिनट, यहाँ पर टुडे स्टेप, और उसी तरह से आप अगर खींचेंगे तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ों को आप ऐड कर सकते हैं और आप यहाँ पर ऐप वोल्ट में उसको ला सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। तो ये काफ़ी कमाल का बन जाता है और नया वाला ऐप वोल्ट और भी झकास है। उसके बाद गाइस हमें Android 10 का जेस्टर बार भी देखने को हमें मिल जाता है। तो आप एक एप्लीकेशन से दूसरे एप्लीकेशन पर आसानी से स्विच हो सकते हैं कुछ इस तरह से करके, जो कि काफ़ी स्मूथ काम कर रहा है और किसी तरह का हमें दिक्कत यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है इसमें।
उसी तरह से गाइस यहाँ पर है वॉलपेपर। अगर आप जाएंगे वॉलपेपर के सेक्शन में, जैसे कि हम लोग सेटिंग में जाते हैं और उसके बाद हम लोग जाते हैं यहाँ पर वॉलपेपर में, तो हमें यहाँ पर सुपर लाइव वॉलपेपर का भी सपोर्ट देखने को इसमें देखने को मिल जाता है। जैसे सुपर वॉलपेपर यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर तीनों तरीके का आपको देखने को मिल जाएगा। आप चाहे तो यहाँ पर तीनों में से कोई एक चूज़ कर सकते हैं या फिर एक ही रहने दीजिए, लेकिन यहाँ पर आपको दो डाउनलोड करना होगा। एक आपको डाउनलोड मिल जाएगा लेकिन दो अलग से आपको डाउनलोड करना होगा। तो बस डाउनलोड करने के लिए इसके ऊपर में क्लिक कीजिए और डाउनलोड कीजिए, किसी तरह का दिक्कत नहीं होने वाला है और सुपर लाइव वॉलपेपर को आसानी से आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद गाइस यहाँ पर अगर हम सेटिंग में जाते हैं यहाँ पर डिस्प्ले में, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डिस्प्ले का जो अंदर का हुलिया है वो बिल्कुल चेंज हो चुका है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं डार्क मोड और यहाँ पर लाइट का जो यहाँ पर डेमो हमें देखने को मिलता है वो काफ़ी कमाल का है। और यहाँ पर अभी भी Miui 12 में इंडिया में इस तरह का अपडेट देखने को नहीं मिला है किसी भी फ़ोन में। तो यहाँ पर देख सकते हैं पूरा का पूरा यहाँ पर हुलिया इसका चेंज हो चुका है। और उसी तरह से हैं नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर में, तो यहाँ पर भी देख सकते हैं काफ़ी कुछ आपको चेंज देखने को मिलेगा।
उसके बाद हम लोग जाते हैं।
कंट्रोल सेंटर में आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का आपको डेमो देखने को मिल जाएगा। और यहाँ से चाहे तो आप अपने स्विच कर सकते हैं कंट्रोल सेंटर को लेफ्ट राइट, तो यहाँ पर वही बटन आपको देखने को मिल जाता है। तो काफ़ी अच्छा ये रोम है और किसी तरह का इसमें हमें दिक्कत देखने को नहीं मिलता है। उसके बाद गाइस यहाँ पर होम स्क्रीन में हम लोग चलते हैं तो यहाँ पर भी आपको कुछ चीज़ें देखने को मिल जाएगी चेंज, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और काफ़ी हम लोग कैमरे के बारे में बात कर लेते हैं।
उसके बाद गाइस यहाँ।
यहाँ पर कैमरा कोई भी नया कैमरा आपको देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि इस डिवाइस का प्रोसेसर उतना कैपेबल नहीं है कि आपको अच्छा वाला कैमरा या फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग वाला फीचर्स आपको देखने को मिल जाए। लेकिन यहाँ पर जो भी है काफ़ी अच्छा इसमें पोर्ट किया गया है कैमरा को। और MIUI का जो कैमरा हमें देखने को मिलता है Redmi Note 5 Pro के लिए वही वाला कैमरा है और काफ़ी अच्छे तरीके से ये काम करता है। फ्रंट वीडियो या कहें बैक वीडियो या फ्रंट कैमरा बैक कैमरा, किसी तरह का आपको यहाँ पर शिकायत देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर आपको 180p में 60 FPS रिकॉर्डिंग आपको देखने को मिल जाता है, उससे ज़्यादा आपको नहीं मिलता है। उसके बाद यहाँ पर गैलरी के बारे में बात करें तो गाइस, तो यहाँ पर गैलरी में आपको वीडियो एडिटिंग मिल जाता है जो कि काफ़ी कमाल का है। यहाँ पर देख सकते हैं वीडियो एडिटिंग आपको देखने को मिल जाता है। और ये वीडियो एडिटर उतना एडवांस अभी भी नहीं है, लेकिन आने वाले दिनों में ये काफ़ी एडवांस हो जाएगा, तो आप इससे काफ़ी अच्छे तरीके से वीडियो एडिटिंग भी कर सकते हैं। तो ये सारे का सारा खेल है इस रोम का और ये सारे के सारे फीचर्स है इसने।
गोकू पोर्ट रोम में।
तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर देना, ताकि आगे आपको कुछ इसी तरह की वीडियो देखने को मिलती रहे। और इस रोम के बारे में और कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए तो नीचे कमेंट कर देना। Thank you.